नमस्कार, आप सभी को मेरे YouTube channel पर स्वागत है। तो आज मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जो नए सेशन के छात्र है या पुराने सेशन के, वो दोनों छात्र कैसे आप अपना ITI के Trainee profile को आप देख सकते हैं। आप ITI में जो नामांकन लिए हैं वो प्रोफाइल को कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका सारा चीज़ क्या है, सही क्या है, क्या गलत है। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा स्टेप बाय स्टेप। तो मैं आप लोग को बता रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप, तो आप उस प्रकार से कीजिएगा तो आपका प्रोफाइल वो खुलेंगे। तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। देखिए हमको क्या करना है, हमको किसी भी ब्राउज़र में जाके N C B T M I S को ओपन करना है। तो ओपन करने के बाद आपका इस प्रकार का खुलेगा, जिस प्रकार का आपका डिस्प्ले पे दिख रहा है। क्या करना है, किसी भी ब्राउज़र में जाके हमको N C B T M I S को ओपन करना है। उसके बाद आपका इस प्रकार का डिस्प्ले खुलेगा, जिस प्रकार का आपका अभी दिख रहा है। उसके बाद हमको क्या करना है, तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा home I T I trainee verification. इसमें क्या करना है, हमको ट्रेनी पे जाके हमको क्लिक करना है। उसके बाद आपको उस पर दिखेगा ट्रेनी सर्च, Trainee profile. तो हमको इसमें क्या करना है, Trainee profile पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए क्या करना है, ट्रेनी, तो मेरा इस प्रकार का इमेज खुलेगा। तो हम क्या करेंगे, जब इस प्रकार का खुलेगा तो इसमें registration number, father's name, date of birth, enter image text डालना है। तो हमको रजिस्ट्रेशन नंबर में आप लोग जानते भी हैं कि रजिस्ट्रेशन नंबर में आर लगा के जो आपका रोल नंबर है उसी को हम डालेंगे। उसके बाद फादर्स नेम डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। डेट ऑफ बर्थ जब भी हम डालेंगे तो ये कैलेंडर जो आपके डिस्प्ले पर दिख रहा है इसके अनुसार ही डालेंगे, अपने से इस पर हम टाइप करके नहीं डालेंगे। इससे डालेंगे तो मेरा प्रोसेस आगे नहीं होगा। तो हमको जो कैलेंडर आपको दिख रहा है उसमें से हमको अप्रैल, जो भी आपका मंथ है, जो भी ईयर है, जो भी डेट है, जो भी दिनांक है, वो चूज करके हमको उसमें डालना है। उसके बाद आपका इंटर इमेज डालना है। उसके बाद हमको सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपका इस प्रकार का प्रोफाइल खुलेगा, जिस प्रकार का आपको दिख रहा है। इस प्रकार का इस प्रकार का खुलने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं आपका क्या नाम है, क्या डे, डेट ऑफ बर्थ है, क्या डिटेल्स है आपका। जैसे आपका सेशन कौन है, जैसे आपका एडमिशन कब हुआ था, आपका एडमिशन का date, U I D number, trainee name, date of birth, gender, category, आपका कैटेगरी जो कौन में आते हैं उसका सहायक कैटेगरी, उसके बाद आपका आ जाएगा स्टेट रजिस्ट, उसके बाद state registration number, mother's name, father's name, mobile number, email ID, ITI का नाम, एप्लीकेशन नंबर, ट्रेड आ जाएगा, ट्रेनी टाइप आ जाएगा, शिफ्ट आ जाएगा, यूनिट आ जाएगा, इस प्रकार आपका पूरा डिटेल्स को आप इस प्रकार देख सकते हैं, जिस प्रकार आज मैं आपको इस वीडियो में बताया हूँ। तो आप लोग इस प्रकार Trainee profile को चेक कर सकते हैं। आप एडमिशन लेने के बाद जब आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाता है, जब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है, तो आप इस प्रकार से आप अपने प्रोफाइल को चेक कर सकते हैं। आप अपना सारा जानकारी एन के पोर्टल पर जान सकते हैं। जैसे कि कभी होता है कि आपको बोल देता है कोई कि हम आई में आपका एडमिशन करवा दिए हैं, आपका एडमिशन हो गया है, तो आप उससे रजिस्ट्रेशन नंबर लेके आप इस प्रकार से चेक कर सकते हैं कि आपका एडमिशन हुआ है या नहीं। तो आप लोग को वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब।